bihar में बहुत सी हलचलें हो रही हैं, जिसमें से एक स्टेट यूनिवर्सिटीज़ में हो रही है। पूरा मामला क्या है वो समझिए। आज आदेश तो मिल गया है कि यूनिवर्सिटीज़ के खाते खोल दिए जाएं, लेकिन जिस कारण से शिक्षा विभाग ने ये खातों पर रोक लगाई थी वो आपको इस खबर से पता चलेगा। जैसे कि आपको पता होगा कि bihar में जो पाठ्यक्रम होते हैं तीन वर्ष के, चार वर्ष के, वो पाँच वर्ष छः वर्ष में कंप्लीट हो रहे हैं। तो इसी को लेकर शिक्षा विभाग ने सभी यूनिवर्सिटीज़ जो स्टेट यूनिवर्सिटी है bihar की, उन पर कड़ाई से उनके साथ पेश आए। उन्हें ये कहे कि आप अपने ज़िम्मेदारी को समय से निभाइए। इस पर किसी भी विश्वविद्यालय के द्वारा उस तरह पहल नहीं की गई जिस पहल की दिशा में शिक्षा विभाग ने सोचा था। अंततः सभी तरह से हार मानकर शिक्षा विभाग ने यह निर्णय लिया कि सारे अकाउंट्स को फ्रीज कर दिया जाए, क्योंकि जब विद्यार्थियों का नुकसान हो ही रहा है, उन्हें कुछ लाभ हो ही नहीं रहा है, तीन साल की डिग्री चार साल में मिल रही है, चार साल की पाँच साल में, तो फिर ऐसे में सरकारी राजस्व के जो पैसे हैं वो व्यर्थ क्यों जाए। यही मनमुटाव और यही खींचातानी के बीच आज महीनों बीत गए हैं जहां शिक्षा विभाग के द्वारा सभी अकाउंट्स को फ्रीज कर दिया गया है। ये विषय अब एबीवीपी ने उठाया, उसके बाद अन्य अन्य जगहों पर लोगों ने उठाया। हाई कोर्ट में याचिका रीट के द्वारा दायर की गई। उसके आधार पर हाई कोर्ट का कहना है कि आप अकाउंट्स को फ्रीज नहीं कीजिए और सभी मिलकर एक बैठक कीजिए जो कि छः मई को होना है। और छः मई को जो बैठक है उसमें तमाम तरह की बातों पर बात होगी, है ना। तो थोड़ी कड़ाई पर सभी विचलित हो गए, ऐसा महाधिवक्ता ने कहा राज्य सरकार की ओर से कि जितना पैसा विश्वविद्यालय को दिया जा रहा है उतना छात्रों को दे दिया जाए तो बेहतर शिक्षा ग्रहण कर लेंगे। राज्य सरकार लगभग पाँच हज़ार करोड़ रुपए हर साल देती है और शिक्षा का स्तर अन्य राज्यों की तुलना में काफ़ी ख़राब है। शिक्षा की बदतर स्थिति के कारण छात्रों का पलायन जारी है। उनका कहना था कि विभाग ने थोड़ी कड़ाई क्या की, सभी विचलित हो गए, छात्रों का भविष्य अंधकारमय है। उन्होंने बताया कि कोई भी विश्वविद्यालय समय पर परीक्षा नहीं ले रहा। परीक्षा समय पर नहीं लेने के कारण बैठक बुलाई गई तो कुलपति नहीं आए। कोर्ट में सभी कानून की बात कर रहे हैं, लेकिन यह नहीं बता रहे हैं कि आखिर किस कानून के तहत विश्वविद्यालय पीएल खाते में पैसा रखते हैं। तो ये पूरा मामला है। अब आगे निश्चित रूप से अकाउंट्स तो फ्रीज जो थे वो खुल जाएंगे, लेकिन क्या वाकई में bihar में जो शिक्षा व्यवस्था की स्थिति लचर हो गई है हायर education में, स्कूल्स में तो काफ़ी हद तक अब चीज़ें जो सुधार देखने को मिल रही है उससे सुकून मिलता है, क्या ये स्टेट यूनिवर्सिटीज़ में भी लागू हो पाएगा, ये देखना है।